तो फ्रेंड, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास यहाँ पे एक mini cooler आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए। अब इस cooler के अंदर प्रॉब्लम ये है कि ना तो ये चार्जिंग के साथ में ये काम कर रहा है और ना ये सेल डालने पे काम कर रहा है। इस तरीके से देखिए, इसके पीछे की तरफ मैं आपको दिखा भी दूं, यहाँ पे मैंने बिल्कुल नए सेल डाले हैं एवरेडी के। यहाँ पे देख सकते हो इसकी पैकिंग भी अभी पड़ी हुई है। तो सेल डालने के बावजूद भी ये हमारा cooler काम नहीं कर रहा। और दूसरा, अगर हम इसको चार्जिंग भी लगाते हैं, क्योंकि ये चार्जिंग के साथ भी ये काम करता है cooler, तो यहाँ पे चार्जिंग के साथ में भी कोई भी फ़र्क इसके अंदर नहीं पड़ रहा। तो इस cooler के अंदर क्या प्रॉब्लम है, कैसे चेक करना है, कैसे रिपेयर करना है, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखें। और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए भाई, इस cooler को खोलने के लिए ऊपर की तरफ आप देख सकते हो तीन होल है और नीचे की तरफ दो होल है। तो इनके अंदर इनके पांच पेज दिए गए हैं। तो फटाफट हमें इन पांचों पेज को खोल लेना है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार पांचों पेज को फटाफट खोल लेता हूँ। उसके तो यहाँ पे फ्रेंड मैंने इसके पांचों पेज को ढीला कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको बिल्कुल प्यार से आपको इसको खोलना है, झटके से कोई भी काम नहीं करना। इस तरीके से देखिए, बिल्कुल प्यार से हमने इसको अलग कर लिया है। तो यहाँ पे इसके जो साइड वाली ये जाली टाइप में है, इसको हम साइड में कर लेंगे और इसको भी हम साइड से इस तरीके से हटा देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने हटा दिया और इसको आपको बिल्कुल प्यार से ऐसे नीचे की तरफ कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने इसको नीचे की तरफ करा तो यहाँ पे एक वायर मुझे हटी हुई दिखाई दे रही है ब्लैक कलर की, इसको भी हम देखेंगे। सबसे पहले इसको हम पूरा खोल लेते हैं और इसको हम इस तरीके से बाहर की तरफ कर लेते हैं। देखिए, इसको खोलने का भी एक अपना ही तरीका है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हुई है। यहाँ पे इसकी मोटर लगी हुई है, तो इसको हम ऐसे अलग कर लेंगे। इसका खोलने का भी एक अलग ही तरीका है और इसको हम यहाँ से अलग करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसको अलग कर लिया। तो यहाँ पे देखिए, ये है इसके अंदर मेन मोटर और ये गोल टाइप में इसकी पंखड़ी टाइप में है, ये इस तरीके से घूमती है। तो यहाँ पे क्या है कि जब हमने इसके अंदर सेल डाला तो सेल डालने के बाद भी ये काम नहीं कर रहा। तो यहाँ पे देखिए, मुझे सबसे पहले तो यहाँ पे एक वायर टूटी हुई निकल रही दिखाई दे रही है और ये वायर हमारी यहीं पे इसके साथ में जुड़ी हुई थी शायद, क्योंकि एक बार ना ये cooler गिर गया था। जिस कस्टमर का ये cooler है उन्होंने बताया था कि एक बार ये मेज से गिर गया था, उसके बाद से इसके अंदर ये प्रॉब्लम आई है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस वायर को यहाँ पे जोड़ लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट पहले इस वायर को जोड़ लेता हूँ, उसके बाद फिर हम देखते हैं। और तरीके से हम इस वायर को जोड़ रहे हैं यहाँ पे।
तो ये देखिए ये वायर हमारी यहाँ पे जुड़ गई है। अब जुड़ने के बाद हम क्या करते हैं, एक बार जो इसका ऑन ऑफ बटन है, ये देखिए मोटर को हम इस तरीके से उठा लेते हैं एक बार, और मोटर को उठाने के बाद जो इसका ऑन ऑफ बटन है इससे हम इसको ऑन ऑफ करके देख लेते हैं। तो इस तरीके से जब मैं इसको ऑन ऑफ कर रहा हूँ तो यहाँ पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से जब हमने बटन को ऑन ऑफ करा तो कोई फ़र्क हमें दिखाई नहीं दे रहा। तो यहाँ पे हम एक बार डायरेक्ट यहाँ पे मोटर पे सप्लाई दे के ये चेक कर लेते हैं कि ये मोटर हमारी सही है या फिर ख़राब है। तो इससे हमें थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा, पता चले कि हमारी मोटर ही ख़राब है और हम इसके अंदर लगे हुए हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले ये काम कर लेते हैं। तो इसके लिए देखिए ये मेरे पास मेरा टेस्टिंग डिवाइस है। ये देखिए आप कोई भी मोबाइल की बैटरी या फिर लिथियम आयन बैटरी ले सकते हो। तो यहाँ पे हम इससे सप्लाई देके इसको हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम वायर को जोड़ लेते हैं। तो इस तरीके से देखिए माइनस वाली वायर को मैंने जोड़ा और यहाँ पे प्लस वाले को हम टच करेंगे। तो इस तरीके से देखिए जैसे मैंने इसको टच करा तो आप देख सकते हो कि मोटर तो हमारी बिल्कुल सही तरीके से काम कर रही है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम कहीं इन्हीं जगह पे है। तो यहाँ पे ये चीज़ हमारी क्लियर होगी। देखिए इस तरीके से आप क्लियर कर लिया करो। यहाँ पे ये क्लियर हो गया कि भाई मोटर तो इसकी बिल्कुल ओके है। अब हो सकता है इसका स्विच ख़राब हो, हो सकता है कि आगे इसका चार्जिंग पॉइंट ख़राब हो। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसको रख देते हैं। यहाँ पे जो इसका चार्जिंग पॉइंट है ये हम पहले देखते हैं। ये जो इसका चार्जिंग पॉइंट है यहाँ पे इसको हम निकाल लेते हैं, क्योंकि चार्जिंग लगाने पे ये डायरेक्ट चलना चाहिए। तो इस तरीके से ये देखिए ये इसका चार्जिंग पॉइंट है और इसके अंदर देखिए कबाड़ भरा हुआ है। तो यहाँ पे इस तरीके से इसका कुछ सिस्टम दे रखा है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, दो वायर देखनी है। यहाँ पे जो दो वायर है, एक वायर तो हमारी यहाँ पे आ रही है प्लस वाली और दूसरी वायर हमारी माइनस की इसके साथ में बटन के साथ में जुड़ी हुई है। तो हमें एक वायर तो ये होगी, ठीक है, ये यहाँ पे जुड़ी हुई है और दूसरी वायर ये होगी जो इसके साथ में जुड़ी हुई है। तो यहाँ पे हमें सप्लाई देनी है। तो इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से प्लस को प्लस में जोड़ेंगे। ये मैंने प्लस को प्लस में जोड़ा और इसको माइनस को माइनस के साथ में जोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से जैसे मैंने इसको जोड़ा तो यहाँ पे ये जो मोटर है हमारी घूमना स्टार्ट हो गई है। ये देखिए इस तरीके से हमारी मोटर घूमना स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे इससे हमें क्या क्लियर हो गया इस तरीके से चेक करने पे कि जो हमारा स्विच है ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। देखिए मैंने स्विच को ऑन करा तो ये ऑन हो गया और स्विच को बंद करा तो ये बंद हो गया। तो यहाँ पे ये चीज़ें हमारी क्लियर होगी। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से हमने निकाल दिया यहाँ से। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसको क्या करेंगे, चार्जर से सप्लाई देंगे। इस तरीके से सप्लाई मैंने दी और यहाँ से देखिए सप्लाई देने के बाद इस मोटर को हम इस तरीके से पकड़ते हैं और यहाँ से बटन से इसको ऑन ऑफ करके देखते हैं। तो यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, ये जो इसके जो पॉइंट है जहाँ पे प्लस माइनस की वायर जुड़ी है, यहाँ पे मल्टीमीटर से वोल्टेज चेक करनी है कि क्या ये जो चार्जिंग पिन है ओके है। अगर यहाँ पे ये चार्जिंग पिन ओके होगी तो यहाँ पे हमें सप्लाई मिलनी चाहिए। अगर यहाँ पे सप्लाई नहीं मिल रही है तो हम समझ जाएंगे कि इसका चार्जिंग कनेक्टर हमारा ख़राब है और फिर हम इस कनेक्टर को रिप्लेस करेंगे। तो ये चीज़ें हमें चेक करके कंफर्म करनी है। और ये किस चीज़ से चेक होगी, ये हमारे मल्टीमीटर से चेक होगी। तो मल्टीमीटर को हमें डीसी 20 वोल्टेज पे सेट करना है। ये मैंने पहले से सेट किया हुआ है।
अब उसके बाद प्लस माइनस को इस वाले पॉइंट पे देखना है, क्योंकि यहाँ पे चार्जिंग पिन की प्लस माइनस की सप्लाई आनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से जैसे ही मैंने इसको टच करा तो यहाँ पे कोई भी सप्लाई हमें नहीं मिल रही है। इसका मतलब क्या है कि भाई ये जो चार्जिंग पिन है ये हमारी ख़राब हो चुकी है और इसी की वजह से यहाँ पे ये प्रॉब्लम बन रही है। जब इसको हम चार्जर से लगा रहे हैं तो ये मोटर हमारी काम नहीं कर रही है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इसकी चार्जिंग पिन को रिप्लेस करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है, इस तरीके से इसको हटाने के बाद यहाँ पे इनकी वायर को हटा लेना है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से इसकी वायर को हटा लेंगे। ये प्लस माइनस वाली दोनों वायर को हमें हटाना पड़ेगा। ये देखिए ये इस, इसको मैंने यहाँ से हटा दिया और ये वाली जो वायर है इसको हम यहाँ से हटा देंगे। इस तरीके से हट गया हमारा और इसको हम थोड़ा सा साइड में रख देंगे और ये वाली जो वायर है ये हमारी यहाँ पे लगी है, इसको भी हम हटा देंगे। तो ये इतनी छोटी सी चीज़ है, आप देख सकते हो इसी के अंदर हमारी प्रॉब्लम है। और इसको मैं जूम करके आपको दिखा दूँ, कुछ इस तरीके से है। अब हमें इस चार्जिंग पिन को निकालना है, तो चार्जिंग पिन को आयरन से कैसे निकाला जाता है वो मैं आपको बता दूं। बाकी तो एसएमडी गन का यूज किया जाता है चार्जिंग पिन को निकालने के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, इस तरीके से आप किसी भी चार्जिंग पिन को निकाल सकते हो। ये देखिए इस तरीके से हमें रखना है और मैं आपको फोकस करके सारी चीज़ें दिखाऊंगा। इस तरीके से देखिए ये चार्जिंग पिन होगी हमारी। अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर सबसे पहले पेस्ट लगानी है। इस तरीके से हम सबसे पहले इसके ऊपर पेस्ट लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से पेस्ट लगानी है। यहाँ पे मैं आयरन की मदद से आपको चार्जिंग पिन निकालना बता रहा हूँ। इस तरीके से ये कर लिया हमने। अब उसके बाद हमें सोल्डर वायर लेनी है। यहाँ पे वायर थोड़ी सी आपकी ज़्यादा लगेगी, आयरन आपका कम से कम 25 वाट का होना चाहिए और आपके घर पे लाइट भी फुल होनी चाहिए। देखिए मेरी जो आयरन है बिल्कुल अच्छे तरीके से ये गर्म है। तो इस तरीके से हमें क्या करना है, आयरन को इस तरीके से रखना है और इस तरीके से थोड़ी सी वायर आपको ज़्यादा मेल्ट करवानी है और इस तरीके से आयरन को थोड़ी देर आपको ऐसे रखना है और ऐसे हिलाते जाना है। देखना थोड़ी देर में आपकी जो चार्जिंग पिन है यहाँ से निकल जाएगी। ये देखिए इस तरीके से आपको हिलाते जाना है। तो यहाँ पे देखिए ये पिन हमारी हिलने लगी है और यहाँ पे ये पिन हमारी निकल गई है। तो आप देख सकते हो कि बड़े आराम से हमने चार्जिंग पिन को निकाल लिया है। तो बिल्कुल आसान है चार्जिंग पिन को निकालना, मैंने आपको तरीका बता दिया। इस तरीके से आप किसी भी चार्जिंग पिन को निकाल सकते हो। तो यहाँ पे ये हो गया हमारा। अब इसकी जगह पे हमें नई चार्जिंग पिन लगानी है, जो कि मैं फटाफट लगा लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने न्यू चार्जिंग कनेक्टर लगा लिया है और बिल्कुल आसानी से ये लग भी जाता है। मैंने इसकी कई वीडियो बना रखी है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो कनेक्टर कैसे लगाया जाता है। तो यहाँ पे हमारा कनेक्टर लग चुका है। अब ये जो है ये कनेक्टर हमारा पुराने वाला है जो कि ख़राब हो चुका है, इसको हम रखेंगे साइड में। अब हमें उसी तरीके से यहाँ पे फिर से वायर को जोड़ देना है जैसे इसके अंदर पहले वायर हमारी जुड़ी हुई थी। तो यहाँ पे देखिए हम वायर को फटाफट जोड़ लेते हैं और वायर आपको बिल्कुल सेम उसी तरीके से जोड़नी है। तो ये वाली जो वायर है ये हमारी यहाँ पे लगी हुई थी, तो इसको मैं यहाँ पे सोल्ड कर रहा हूँ। इस तरीके सारी वायर को आपको अपने हिसाब से उसी जगह पे सोल्ड करना है। तो ये वायर यहाँ पे लग गई है, ये माइनस वाली वायर है तो ये माइनस वाले पॉइंट पे लगेगी, इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं।
इस तरीके से आपको उसी तरीके से सारी वायर को लगाना है जैसे पहले लगी हुई थी, ठीक है। ये यहाँ पे लग गई और एक ये जो हमारी प्लस वाली वायर है ये यहाँ पे लगी हुई थी, तो इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं प्लस वाली जगह पे। तो वायर को आपको उसी जगह पे लगाना है, नहीं तो फिर ये काम नहीं करेगी पिन हमारी। देखिए यहाँ पे हमने सोल्डिंग कर ली है। अब यहाँ पे देखिए, अब इसको हम दोबारा से सप्लाई देख के चेक करते हैं कि जो हमारी प्रॉब्लम है सोल्व हुई कि नहीं हुई। तो यहाँ पे मैंने इसको सप्लाई दे दी है। अब यहाँ से हम इस मोटर को इस तरीके से पकड़ लेते हैं और यहाँ पे ये जो इसका ऑन ऑफ बटन है इससे इसको ऑन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने बटन को प्रेस करा तो यहाँ पे अब ये मोटर हमारी फुल स्पीड के अंदर बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। अब इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि जब भी आप इस टाइप का कोई भी डिवाइस खोलो तो आप स्टेप बाय स्टेप उसकी चेकिंग करते चलो। जब आप स्टेप बाय स्टेप उसकी चेकिंग करोगे तो आपको एक्चुअल प्रॉब्लम का पता चल जाएगा और आप उस प्रॉब्लम को यहाँ पे ठीक कर लोगे। तो यहाँ पे चार्जिंग पिन के अंदर प्रॉब्लम थी तो यहाँ पे हमने पिन को रिप्लेस कर दिया और यहाँ पे जो हमारी प्रॉब्लम है सोल्व हो चुकी है। तो अब मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसको बंद करके अब इसको मैं एक बार पैक कर लेता हूँ और उसके बाद फिर आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इसके पांचों पेज को दोबारा से टाइट कर लिया है। तो यहाँ पे अब ये cooler हमारा रेडी हो चुका है और यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं कि सेल हमारे यहाँ पे डले हुए हैं। अब सेल को डालने के बाद ये देखिए इस तरीके से सेल डालने के बाद ये बटन से मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारी मोटर यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से अब घूम रही है, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमारा cooler काम कर रहा है। और वहीं अगर हम सेल को निकाल देते हैं इस तरीके से, देखिए मैं सेल को निकाल के भी आपको दिखा दूं, इस तरीके से अगर हम सेल को निकाल भी देते हैं, डायरेक्ट इसको चार्जिंग से चलाएं तब भी ये cooler हमारा काम कर रहा है। ये देखिए इस तरीके से मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे अभी भी इसकी जो मोटर है हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से फुल स्पीड के अंदर काम कर रही है। तो इस तरीके से जो हमारी इस cooler के अंदर प्रॉब्लम थी वो हमने repair कर ली है। तो उम्मीद करता हूँ कि भाई आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।